महू के बाइग्राम क्षेत्र में एक ही परिवार के दो बच्चों की मौत हो गई। मौत का कारण डॉक्टर द्वारा गलत इलाज करना बताया जा रहा है। घटना के बाद से डॉक्टर फरार बताया जा रहा है। इसके साथ ही दोनों बच्चों की फीवर की हिस्ट्री सामने आई है। स्वास्थ्य विभाग ने पूरे गांव में फीवर सर्वे शुरू कर दिया है, जिसमें अब तक पांच सैंपल लिए गए हैं। साथ ही फूड सैंपल भी लिए गए हैं। बाइग्राम निवासी राहुल गाड़गे के पाँच साल के बेटे शिवांश को पिछले तीन चार दिन से बुखार आ रहा था। उसके लिए उसने स्थानीय बाल मुकुंद सिलवाड़िया से इलाज करवाया। बच्चे की स्थिति सामान्य होने लगी थी, तभी मंगलवार की रात बच्चे की तबीयत बिगड़ने लगी। इस पर परिजन बच्चे को बड़वा लेकर पहुंचे, जहां निजी अस्पताल में कोई डॉक्टर नहीं मिला। फिर बच्चे को बड़वा शासकीय अस्पताल ले गए, जहां डॉक्टर ने बच्चे को मृत घोषित कर दिया। इसी बीच ढाई साल के युवराज की भी तबीयत बिगड़ने लगी, जिसके बाद दोनों को चाचा नेहरू ले जाया गया, जहां दोनों को मृत घोषित कर दिया। इसी बीच स्वास्थ्य विभाग ने क्लिनिक से एलोपैथी दवाई और एक्सपायरी डेट के इंजेक्शन और बॉटल जब्त की है, जबकि डॉक्टर अब भी फरार चल रहा है।